जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 15 अक्टूबर और 16 अक्टूबर के कन्या राशि फल के बारे में। कन्या राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों की स्थितियां कैसी होंगी, कैसे परिवर्तन होंगे, क्या शुभ योग बनेंगे और उनका प्रभाव आपकी दिनचर्या पर किस तरह से होगा, जानेंगे सब कुछ विस्तार से। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। चलिए जान लेते हैं दो दिनों के तिथि, नक्षत्र और योग के बारे में। 15 अक्टूबर कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि है, जो भगवान शिव का दिन माना जाता है और ये त्रयोदशी सुबह आठ बजकर तैंतीस मिनट तक रहेगी। उत्तर फाल्गुनी नक्षत्र है, ब्रह्म नाम का योग बनेगा सुबह दस बजकर इक्कीस मिनट तक। उसके बाद इंद्र नाम का योग है, गुरुवार का दिन है। सूर्य कन्या राशि में है, चंद्रमा भी कन्या राशि में है इस दिन। इस दिन का अभिजीत मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर चवालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर तीस मिनट तक है। 16 अक्टूबर कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि है, हस्त नक्षत्र है, वैधृति नाम का योग है, शुक्रवार का दिन है। सूर्य कन्या में, चंद्रमा भी कन्या राशि में है। बहुत ही सुंदर संयोग इस दिन बन रहा है और इस दिन का अभिजीत मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर तैंतालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर उनतीस मिनट तक है। दोस्तों, ये जो अमावस्या तिथि है ये अधिक मास का अंतिम दिन है। अधिक मास की अमावस्या तिथि है जो बेहद शुभ मानी जाती है। इस दिन बहुत से अच्छे संयोग भी बन रहे हैं। इन संयोगों के बारे में हम वीडियो के अंत में जानेंगे, क्या इस दिन आप कर सकते हैं और कैसे इस दिन का लाभ उठा सकते हैं। पहले हम जानते हैं कि कन्या राशि के लोगों के लिए ये दो दिन किस तरह के परिवर्तन उनके जीवन में लेकर आएंगे। चंद्रमा आपकी लगन में बैठे हैं प्रथम भाव में, और प्रथम भाव से हम व्यक्तित्व को देखते हैं। यहाँ चंद्र और सूर्य की युति भी हो रही है। तो प्रथम भाव में चंद्र और सूर्य जब बैठेंगे तो आपके लिए किस तरह के परिवर्तन आपके जीवन में लेकर आएंगे। तो इस दौरान एक तो चंद्रमा की जो स्थिति होगी ये आपके व्यक्तित्व पर प्रभाव डालेगी। इस समय आपकी जो बोलने की, आपकी जो वाणी होगी वो काफ़ी अच्छी होगी और अपनी बातों से आप लोगों का दिल जीतने में भी कामयाब रहेंगे, क्योंकि ये व्यक्तित्व को प्रभावित करता है प्रथम भाव। तो यहाँ आपके वाणी को, आपकी वाणी यहाँ काफ़ी प्रबल होगी। इस दौरान आपको अपने दोस्तों से काफ़ी इज्जत मिलेगी, अपने दोस्तों के साथ मिलकर काफ़ी खुशी मिलेगी। लेकिन कुछ ऐसे लोगों से सावधान रहना है, यानी ऐसे दोस्तों से सावधान रहना है जो आपसे ईर्ष्या करते हैं, और आप ऐसे लोगों को अवॉइड करें, वरना उनका बर्ताव आपके लिए अच्छा नहीं रहेगा।
आप उन लोगों की किसी ऐसी चीज़ को अवॉइड तो नहीं कर सकते, लेकिन उनकी बातों को ज़रूर आप इग्नोर कर सकते। ये समय आपकी रचनात्मकता से भरा होगा, रचनात्मकता को सराहा जाएगा। आज आप इन दो दिनों में एक दूसरे हर मुश्किल समस्याओं का रास्ता निकाल पाएंगे। मुश्किल से मुश्किल समय को आसानी से आप बिता पाएंगे। और कुछ ऐसी परेशानियां थीं जिन्हें आप सुलझा नहीं पा रहे थे तो उनको भी सुलझा पाएंगे और इस कला से आप लोगों की नज़रों में आएंगे, लोग आपसे काफ़ी प्रभावित होंगे। अपने समय और योग्यताओं का सही उपयोग करते हुए अपने आप को आप आगे लेकर जाएंगे, काम में व्यस्त रहेंगे और उस काम के ज़रिए अपनी पहचान भी बनाएंगे। अगर आप नौकरी करते हैं तो अच्छा होगा कि आप इस समय अपने कार्यालय में कुछ चुनौतियां हैं जो उनको स्वीकार करें और उसमें आप सफलता मिलेगी। अगर आप मेहनत करते हैं, प्रयास करते हैं तो उन, उन चुनौतियों में सफलता मिलेगी। और ऐसी कुछ कामों से जुड़कर आप काफ़ी कुछ अपने जीवन में अलग कर सकते हैं। अपने प्रयासों से आप लोगों के माइंड में अपनी जगह बना सकते हैं, लोगों के दिलों में जगह बना सकते हैं। कुछ ऐसे सुझाव होंगे जो आपको सफलता दिला सकते हैं, तो ऐसे सुझाव कोई व्यक्ति देता है तो उनकी तरफ ध्यान रखें। आपके कार्यस्थल पर अगर कोई ऐसी परेशानी है जिसको आप सुलझा नहीं पा रहे थे तो ऐसी स्थितियों को अब आप आसानी से सुलझा पाएंगे। अच्छा टीम वर्क और अच्छे टीम के सदस्य अपने आपके काम को ख़त्म करने में आपकी मदद करेंगे। तकनीकी तौर पर आपके कार्यस्थल में अच्छा कुछ होगा। इस दौरान आपके द्वारा लिए गया कोई निर्णय बेहद लाभदायक स्थितियां बना सकता है, बेहद अच्छा रह सकता है। व्यापारियों के लिए ये दो दिन काफ़ी फायदेमंद रहेंगे। आप अपने समय का सदुपयोग करके अपने व्यापार में बढ़ोतरी कर सकते हैं, व्यापार को बढ़ाने की कोशिश कर सकते हैं। बस आप अपने काम पर ध्यान दीजिए। आपको लगेगा आप अपनी जो आप सेवाएं दे रहे हैं उनका विस्तार आपको करना है। आप अपने काम में लगे रहिए, आपको उसमें सफलता मिलेगी। अगर निवेश करने के बारे में सोच रहे हैं तो निवेश के सारे विकल्प तलाशिए। एक ऐसा निवेश करिए जो लंबी अवधि का हो और सिक्योर हो। संपत्ति और दूसरे निवेश के बारे में मन बना सकते हैं तो कुछ ऐसी चीज़ें आपके सामने इस दौरान ज़रूर आ सकती हैं जो आपको नई नई जानकारियाँ देंगी और इन नई नई जानकारियों से आपको लाभ भी होगा, आप लाभ भी कमाएंगे। प्रेम जीवन, पारिवारिक जीवन की बात की जाए तो इस दौरान पिछले दिनों आपकी ज़िंदगी नए पार्टनर की संभावनाओं से अगर रूबरू हुई है तो गुपचुप तरीके से इस समय प्रेम प्रसंग जारी रहेगा। लेकिन स्थितियां इस दौरान ऐसी भी बन रही हैं कि विवाह के योग बन रहे हैं अविवाहित लोगों के लिए। इस दौरान प्रेम की दुनिया में कुछ जातक कदम भी रख सकते हैं। ये हो सकता है कि आपका रिश्ता पक्का हो जाए और आप की एक प्रेम की दास्तां एक बार फिर से शुरू हो। तो इन मौक़ों का आनंद लें, इन मौक़ों का अच्छे से जिएं, फुल कॉन्फिडेंस के साथ एक दूसरे का सपोर्ट करें तो समय काफ़ी अच्छा है। पारिवारिक स्थितियां भी अच्छी रहेंगी और आपकी जो परिवार का माहौल है वो इस समय काफ़ी अच्छा रहेगा। विद्यार्थियों की बात की जाए तो विद्यार्थी काफ़ी अच्छे इस दौरान अपनी पढ़ाई पर फोकस कर पाएंगे और जो किसी कलात्मक चीज़ों से, रचनात्मक फील्ड से जुड़े हैं उनके लिए समय काफ़ी अनुकूल रहेगा। स्वास्थ्य की दृष्टि से देखा जाए तो इस दौरान कुछ तनाव की स्थिति हो सकती है। खुद पर ज़्यादा तनाव बिल्कुल ना डालें, ज़रूरत से ज़्यादा खाने की कोशिश ना करें, ठीक भूख लगे तभी आप खाएं, खुद को स्वस्थ रखने की पूरी कोशिश करें। अब 16 अक्टूबर के बारे में जानते हैं। 16 अक्टूबर का जो दिन है ये अधिक मास की अंतिम तिथि है, अमावस्या तिथि है। इस साल अधिक मास की जो अमावस्या तिथि है ये एक महीने बाद आई है, क्योंकि एक माह अधिक मास का चल रहा था, उसके बाद अब नवरात्रि 17 अक्टूबर से शुरू होंगी। ये जो दिन है अमावस्या का, ये बहुत ही शुभ संयोग में आया है। एक तो शुक्रवार और अमावस्या का योग बना है। इस दिन महालक्ष्मी की पूजा करना बहुत शुभ माना जाएगा। भगवान विष्णु का ये नाम था इस महीने का, और इस महीने में ये जो ये जो अमावस्या तिथि है, यहाँ सूर्य और चंद्र एक ही राशि में एक साथ रहते हैं। सूर्य चंद्र कन्या राशि में रहेंगे, आप ही की राशि में होंगे, तो आपके लिए जबरदस्त योग है। इस तिथि के स्वामी पितृदेव हैं। इस अमावस्या पर पितरों के लिए तर्पण करते हैं, श्राद्ध कर्म करते हैं, दान पुण्य करते हैं, ज़रूरतमंद लोगों को धन देते हैं, अनाज देते हैं। यानी दान अगर आप करते हैं तो आपके जीवन में कई गुना उस लाभ का फल आपको देखने को मिलता है। कन्या राशि में ही क्योंकि ये जो युति है ये हो रही है, तो इसका ज़्यादा फल आपको देखने को मिलेगा। आपके व्यक्तित्व को भी प्रभावित करेगा और आपके काम को भी प्रभावित करेगा। तो इस दिन आप भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी की पूजा उपासना ज़रूर करें। इसके साथ ही आप ओम नमः शिवाय मंत्र का जप करते हुए शिवलिंग पर जल भी इस दिन चढ़ाएं। उनकी कृपा से आपके सभी कार्य पूरे होंगे। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।